लास्ट क्लास में हमने जो लास्ट टॉपिक हम कर रहे थे सोशल स्टेटस सोशल स्टेटस हमारे लिए एक एनलिटिक टूल है हम फेस्बूक, ट्विटर, लिंक दिन पर भी देखेंगे कि वो क्या अनलाइसिस दे रहे याद होगा हम लोगों ने एक लेक्चर में मैंने आपको पिन इसका बताया था, पिन इंट्रेस्ट का पिन इंटेस्स का इब मताया था हां, पिन इंटेस्स का बताया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि किस तरह से अंदर एनलीटिक्स चेक कर सकते हो, आपकी कौन-कौन से लोग एकसेस कर रहे हैं, ऐसे ही न, basically हर एक टूल अंदर भी अपने एनलीटिक्स देता है, यानि डा आटा देता है जिससे कि आप ये अनिलाइस कर सकते हो ये चेक कर सकते हो कि आपके फालोवर्स आपके फैंस कहां से आपके प्रोफाइल पर विजिट कर रहे हैं मला किस कंट्री से विजिट कर रहे हैं किस टाइप के क्लाइंट्स हैं कितना वो कौन सी पोस्ट ज्यादा लाइ कर रहे हैं ठीक है तो यह सारे टूल्स कुछ न कुछ तो अनलेटिक्स देते हैं ठीक है बट प्राब्लम क्या होती है कि अगर हम आज के टाइम में देखें तो अलग-अलग टूल्स पे अगर आपको बैट के उनकी अनलेटिक चेक करनी हो तो थोड़ी दिक्कत लगेगी क्यो पागल हो जाओंगा ठीक है और सबके मैं ट्विटर डेक खोले जाओं तो वोगी में दिक्कत है या मैं दस के वेस्बूड अकाउंट खोल के बैठा हूँ अगर यह सारा कुछ एक ही जगह पर मैनेज होजे और आप कुछ क्लिक्स करो मतलब जस्ट आपने उपर से एक प्र टिपिकल लगती है अगर आप सिंगल सिंगल टूल पे काम करो अगर एकी टूल के अंदर आप सभी कुछ कम्बाइन कर लेते हो सब कुछ कम्बाइन है यानि सा मुल्टिपल प्रोफाइल साप एक जगहां पर चेक कर रहे हो तो आपके लिए ईजी हो जाएगा काफी कुछ जैसे कि हम आटो पोस्टिंग में भी देखा अब मैं एक्जामपल लेकर चल रहा हूँ कि अगर मेरे पास सारे पेजबूक ट्विटर लिंक्डिन सब पर मैं डेली जाके खोल के लॉग इन होके पोस्ट करूँ बजाए उसके मैंने एक पोस्ट शेडूल कर दिया और चारो पोस्ट करें तो अगर हम इसको यूज करें ठीक है अपने बिजनस में या अपने क्लाइंट्स के लिए ठीक है चलो इसमें थोड़ा सा और डेप्थ लेते हैं फिर हम लोग चलते हैं अलग-अलग प्रोफाइल्स टूल पे सोशल मेडिया टूल्स पे ठीक है आँ ओके मैं आपको रिपोर्ट सेक्शन में लेया यहां पर क्रियेट करने का ऑप्शन दिया है इनने रिपोर्ट ठीक है जो मेरे पास कंपिटीटर एनलाइसेज है फोर एक्जामपल यह मैंने तीन कंपिटीटर डाले हुए थे अगर मुझे और डालने मैं आपको और कर डाल के दिखाता से नीचे बटन आ रहा है एड एडिट प्रोफाइल का इन्वाइट कोलीग का मतलब क्या हो गया कि आप अपने टीम मेंबर को इन्वाइट कर सकते हो जैसे आपके दो अबमान लीजे आप दो जने मैनेज कर रहे हो हो तो आप दोनों अपने अपने लॉगिन से एक्सेस कर पाओगे सेम अकाउंट को ठीक है मैंने इसमें यूज नहीं किया लेकिन हर जगा पे इन्वाइट कोलीग्स या इन्वाइट टीम मेंबर का मतलब होता है कि आप अपने किसी टीम मेंबर की इमेल डालके उसको इन्वाइट कर रहे हो वो इन्विटेशन होगा उस पे क्लिक करेगा यूजर ने पास्वोर्ड हो जन्रेट हो जाएगा उससे वो लॉग इन करके सेम अकाउंट दो जनी अक्सेस कर पाएगे इससे एक टीम पूरी तरह से एक सिंगल अकाउंट को मैनेज कर सकती है असानी से ठीक है ठीक है और बाकी हमने कल देखा था इसमें बहुत शा ठीक है तो लिबरेट.com की तो लिबरेट.com है जैसे उस लिबरेट.com हम कमपिटीटर नहीं माल रहे है हेल्थ सेक्टर में लेकिन हम लिबरेट.com की प्रोफाइल को अड़ कर सकती है हमें पता लगता रहेगा अगर वो अपने फेस्बुक पे कौन कौन से पोस्टे डाल रह है जैसे अगर ऐटी इंडस्ट्री में हाँ तो मैं किसी कम्पनी की जो मुझे मेशेर लगता है कि हमारे डीजन्मे हमारे अर्यकिया में टॉप की है या इंडिया में टॉप की है या अमेरिका में टॉप की है या इरोप में टॉप की है वो कमपरी प्रोफाइल्स में एड कर सकता हूँ मैं चेक कर सकता हूँ मैं एनलाइस कर सकता हूँ आप जब यहां है नीचे settings ठीक है competitor analytics में मैं एक profile remove करता हूँ इसमें से add and edit profiles ठीक है यह देखो instagram twitter youtube youtube अभी पता नहीं अब यह दे रहा है कि नहीं दे रहा है मैंने connect करके नहीं देखा ठीक है इसको instagram connect करके आप देख सकते हो यह delete कर दूँ मैं profile को अगर आप में से किसी को दिक्कत आ रही थी कि profile delete नहीं हो रही थी तो delete हो जाएगी हाँ यह एक चीज जो option मुझे problem किसी ने कही कि instagram नहीं delete हो रहा यह instagram delete कर रहे हैं तो facebook भी delete तो हो सकता यह possibility हो क्योंकि facebook की API से connect करता है API application programming interface से connect करता है कोई भी software जो instagram से connect करना चाहता है यानि instagram औ facebook एक ही हैं भी company तो हो सकता यह problem आ रही हो यह मैंने कभी observe नहीं करी hopefully मैं check करके देख लूँगा ठीक है मेरी instagram connect नहीं हो रही थी पता नहीं शायद बिजनस अकाउंट नहीं था या कोई और issue आ रहा था तो मैंने भी इस पर नहीं मैंने विसर्फ फेस्बुक और ट्विटर ही connect करे थे YouTube मैंने करा नहीं था connect तो अब मैं जैसे एक profile निकाल देता हूँ host advice खत्म करो hosting advice खत्म करो या यह यह खत्म कर देते हैं यह बेकार है यह कुछ डाली नहीं रा पोस्ट है remote delete clear okay चलो हम किसी और बड़ी company की profile लेते हैं मैंने आपको कह नहीं जैसे Microsoft Facebook page ठीक है जी यह ले लिया मैंने copy कर लिया add profile करो Facebook में गया copy searching ठीक है Microsoft इतने likes मिल चुके हैं इसको केतने likes हैं यह तेरा करो एक यह होगे चार लाख और यह होगया चौनते एक करोड़ चौनतेस लाख काफी है ठीक है ठीक है ठीक है यहां जोगे इन्होंने word यूज किया है competitive analysis हम इसको अगर यह कहें कि यह हमारे लिए inspiration है ठीक है means मैं इनको follow करूँ इन companies को follow करूँ और इनके according अपनी social media strategy को improve करूँ तो that is a thing तुम इनको अगर competitor मान के चल रहे हो तब भी okay नहीं तो influencer मानो जिनका impression आप पर पढ़ रहा है जो जिनको देख के आप improve कर रहे हो ठीक है चलो हम आते हैं content feed में देखें जड़ा Microsoft ने कितनी वो डाली है Microsoft कुछ डाल रहा है हाँ यह देखो post डाली हुई है यह देखो Microsoft.social यह भी कुछ है ना social का platform ला रहे हैं क्या बेरे latest developer tools है चलो click मार देते है ठीक है यह profile है अलग जगा भी खुल गया ठीक है यह Microsoft की profile डाली हुई है देखो यह डाली हुई है कितने likes मिलें 176 likes मिलें है ना शांदर चीज है means आपको एक ही जगा पे आप multiple companies को analyze कर पा रहे हो उनकी data को यानि अगर same date को आई है जैसे यह date को आई है आप यहाँ पे sort कर सकते हो date wise sort का है shared option इसमें sort wise newest oldest sort wise newest newest पे जाते है hosting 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 यह बहुत डाल रहा है इसकी तीनों 27 तारीकों इनों ने डाली है यह बहुत ज़्यादा involved है hosting वाले यह भी hosting advice है Microsoft ने कब डाली है Microsoft कहीं तो नजर आजो यह आगे 8-3 2019 में डाली गई है उनकी post 2035 like है 235 sorry तेक है 77 comments है 13 हो है क्या यह figure सही है मैंने हमने कल भी चेक किया था तेक है आप यहाँ searching में आपको easy हो जाए जाएगा ठीक है search करना आप टेक का नाम डालोगे तो उससे जो related होंगी आ जाएंगी ठीक है यहाँ पे all social network facebook only facebook इन्होंने एक चीज जो मुझे लगता है सही नहीं दी वो यह है कि मैं अगर specifically एक ही Microsoft का एक group के अंदर एक group के अंदर अगर Microsoft है तो मैं से Microsoft की चाहता हूं तो वो नहीं मैं कैसे करूंगा वो option नहीं है वो अगर होता तो अच्छा होता ठीक है ना तो आपके लिए आप देखो कितना शांदार option है हमारे पास कि हम सारी जितने भी हमारे competitor है उनकी प्रोफाइल्स उनकी पोस्ट को यह एक जगा देख रहे हैं उनको read कर रहे हैं और अच्छा feature एक और है download post to csv देखे जरा यह हमें कितना जब better format देता है यह आगे csv क्लिक करते हैं csv excel की file होती है बैसे comma delimited file होती है notepad में भी easily open हो जाती है ओह काफी complex लग रहा है 42 पोस्ट है दिखा रहा है last 30 days में है last 30 days में 42 पोस्ट है good very good post का text देखो काफी बड़ा text यह control a control c काफी बड़ा text है हर एक post का text भी उसने लाके दे दिया आपको total reactions कितने हैं comments कितने shares कितने हैं आपको पूरी excel sheet generate कर दी और इससे ज़्यादा हमें क्या चाहिए होताओ आपको सभी post का आपके पूरा data आगया आपके पास यानि आप पूरा watch रख सकते हो अपने competitor पे ठीक है आप competitor हम word use कम करें अगर हम यह सोच के चलते हैं यह हमारे मतलब प्रेंडा सोत रहे है means जिनसे हम influenced है जिनसे हम जिनको देखके हम अपने आपको improve कर रहे है ठीक है तो better है या हम अपनी strategy को improve कर रहे है तो मैं यह बंद करता हूँ चेक है तो यह अच्छा option है हमारे पास content feed का एक चीज़ जो बस मुझे doubt लगे मैं इसमें कैसे करूंगा अगर मुझे specifically Microsoft की post चाहिए तो मुझे group अलग-अलग बनाने पड़ेंगे तब ही हो सकता है Microsoft का group एक अलग group में डालूँगा तो यहां से group अलग लूँगा तो उस group किया जाएंगी यहां पर और मेरे पास कोई option नहीं है बाकी यह तो आपको पता ही है सारी post अलग-अलग type की इससे आपको यह पता लग जाएगा आपका competitor या आप जो आप competitor चलो कह लेते हैं तो वह अगर कौन सी पूर तरह की post ज्यादा डालता है ठीक है और और यह तो आगे most reaction किसमें मिले comment shares किसमें मिले highest engagement ज्यादा लोग engage हुए ज्यादा लोगों ने share किया ठीक है involve हुए चुकि इसमें सारी Facebook ही है तीनों की तो वह है तो यहाँ हमारे पास कोई limit नहीं है किसी भी company को ले सकते हैं बड़ी बड़ी company की profiles को यहाँ add करके उसको analyze कर सकते हैं that is a great thing मेरे हिसाब से ठीक है engagement हो गई यह सारा data आपको वहां आ रहा है जो आप export कर रहे हो उसमें सारा data है की facebook पर ज्यादा हो रही है यह engagement rate hosting advice पर ज्यादा इस पर Microsoft पर काम है ठीक है interactions post reactions लोगों ने react कैसी किया कि देखो यह लिखे ने अलग-अलग color है angry inside हूँ यह तक बता रहा है वो कि कितने लोग angry हुए यह इतने लोगों ने like किया यह color like का है यह जा रहे है क्या है यह love का है वहाँ पर याद करो हम लोग symbols यूज करते हैं facebook तो यह कितना depth में जाके हम यह analysis दे रहा है possibility है Facebook पर जाके आप Microsoft की profile को नीचे तक देखते जो होगे तो कैसे आप calculate करोगे यहां तो आपको एकदम पता लग जाएगा कि यहां कैसे यहां इनकी आने ले मैं यह नहीं कहता कि 100% यह लोग correct दे रहे हैं कई बार data fetch यानि get करने में कुछ गरबड़े हो जाती है calculations में पट अगर हम मानके चले 80-90% भी सही दे रहे है ठीक है तो बहतर है हमारे लिए बहतरी ही चीज है ठीक है ठीक है ठीक है okay done done engagement rate by day per day कितना हुआ that is good इस दिन जादा हुआ इस दिन काम हुआ इस दिन जादा हुआ यह अलग-अलग colors है hosting advice hosting advice hosting advice hosting advice इस को جिसको ॥्लिक करना है Microsoft पे क्लिक करों गे Microsoft दिखेगा यहां पे रहे GHा यहां पर है Microsoft की इंगेजमेट है नहीं ostracous यह बंργत करते हैं, तो खतम ही होजाता है Microsoft है नहीं यहां पर Microsoft में एंगेजमेट है नहीं hosting advice पे जादा हो रही है यहां देखते हैं यहां किसकी है यह होस्टिंग एडवाइस की और यह किसकी है माइक्रोसॉफ्ट की टोटल इंट्रेक्शन बाइडे अगर हम होस्टिंग एडवाइस बंद करते हैं यहां क्लिक करोगे बंद हो जाएगा यहां गाएव होगे नहीं देखो नीचे आ रहे थे छोड़े छोड़े छोटे छोटे इस पे click कर होगे आ गया यह नहीं आप अपने chart में अगर multiple companies देख रहे हो 57 companies की profiles को देख रहे हो तो यह colorful यहां पर जो button से इस पर click करके off on कर सकते हो यहां पर देखो Facebook का hosting आ रहा था Facebook ये इसी को बंद करेंगे तो इगाय भी ये है ये पता नहीं किस चीज का था फोटो का था फोटो जो hosting advice ज़्यादा लोगों ने शेर करी है ज़्यादा involved हुए है फोटो based में ठीक है न यानि ये फोटो based post कर रहा था तो वो ज़्यादा लोगों ने पसंद करी ठीक है तो आपको थोड़ा से समझना पड़ेगा इसको ठीक है analysis को धेरे सब समझा जाएगा post versus engagement rate ये देखो ये देखो मैंने post जितनी करी engagement उसे साब से लोग कितना involved हो रहे हैं इस पे अगर हम देखते हैं इस पे कम हुई है इस पे ज़्यादा हुई है 40 उपर तक बढ़ रहा है न ये 40 तक इस पे ज़्यादा engagement हुई है post के according post उसने 38 डाली ठीक है engagement ज़्यादा हुई है उसकी तो ये अपने हिसाब से इधर की तरफ engagement बढ़ रही है percentage of engagement और इधर बढ़ रहा है post कितनी post है डाली कितने लोग engage हुए यानि कितने लोगों ने आगे share किया अपने यू मतलब involve हुए ठीक है sharing वगरा करी ठीक है post को read किया बखिये आप और depth जाते हो और frequency है ठीक है ठीक है वो ही आपका यहाँ यहाँ पर facebook है group ही बना हुआ है एक ही group है उपर से group change कर सकते हो अगर facebook और twitter दोनों इस group में है प्रफाइल तो यहाँ दो आ जाएंगे last 30 days या कितने time के लिए आपने period यहाँ से चुलो 90 दिन का हो custom range पर click करोगे तो आप यहाँ पर type कर सकते हो यहाँ calendar है यहाँ टाइब यह year वगड़ा change करना है month ठीक है यह change कर सकते हो ठीक है तो यह charts है धेरे जैसे जैसे involved होगे जैसे इसको use करोगे आपको धीरे धीरे आदत पढ़ती जाएगी जब 4 में से 2 चीज़ें आ जाएंगी तो अगली दो के लिए efforts होगे कि उन में से क्या निकल सकता है आप अपनी profile को ही check कर सकते हो ठीक है आप दूसरों की किसी की डालो बच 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 बेटर है अभी तो आपकी profile में इतना दम नहीं होगा कितने data नहीं है निपोस्टे नहीं है तो आप दूसरों की profile डालो उससे उनको check करो क्या जा रही है उनकी send कैसे लोग वो लोग कर रहे है उनकी profile को add करो ठीक है clear जी done ठीक है जी ये तो था हमारे competitor analytics आप इसको मैंने आपको profile add करके भी दिखा दिया ये ना collapse नहीं होता बंद नहीं हो रहा क्लिक की कर दिया है ठीक है ये आ गया collapse means बंद नहीं होता ये नीचे वाला उपर में खल से ये पता नहीं है तो chrome में error आ रही है क्योंकि firefox में मेरे को लग रहा है मेरे ठीक चल रहा है ठीक है बाकी ये तो हई है add edit profile आप करते रहो ठीक है अब हम आ जाते हैं dashboard पर याता हो में में मकसद हमारा ये नहीं है कि हम social status को जाने में मकसद ये है कि हम analytics को समझे यानि social analytics को ठीक है जो हमारी strategy का main part होगा जब तक आप जो आप करे जा रहे हो करे जा रहे हो पोस्टे डाले जा रहे हो डाले जा रहे हो followers नहीं आ रहे लोग like नहीं कर रहे अरे क्या वज़ा है ऐसा क्यों हो रहा है अगर आप क्या करोगे आप दूसरों से compare करोगे naturally जब compare करोगे तो आपको लगेगा उसके पास या रूच के पास इतने followers क्यों है तो को खाली पोस्टे डालना नहीं होता है बहुत सारी promotions भी होती है मान लिजिए आप Twitter आप Twitter का account भी manage करेंगे और Facebook का तो Facebook में जब post डाल रहे हो तो उसमें Twitter का link भी डाल दे रहे हो बंदा कोई click करके Twitter पे चला जाए और Twitter में जब post डाल रहे हो उसमें Facebook का भी link डाल रहे हो Facebook के आपके page पे चला जाए तो followers बहुत तरीकर से बढ़ते हैं आप ने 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 friends बना रहे हो आप अपना group start कर रहे हो आप Facebook पे आप आल्रेडी बहुत सारे groups के members बन रहे हो उसमें आप कोई अच्छा tech code content डालते हो है कुजी question का reply करते हो और वहाँ पे अपना Facebook का page छोड़ जाते हो ग्रूप का link छोड़ जाते हो आप क्योरा हमने मैंने पहले भी बताया था क्योरा वगरा पे अगर आप question answer का reply कर रहे हो अपने questions डाल रहे हो तो वहाँ से भी आपको business की सकते हो बहुत से traffic आप अपने profiles पे ले जा सकते हो ठीक है और profile से आप traffic अपना website पे transfer कर सकते हो तो यह funnel बन गई मतलब एक tunnel बन गई T-U-N-N-E-R-F-U-N-N-E-L funnel बन गई यहनि एक type से tunnel बन गई ठीक है तो एक type से आपकी आप leads को अपनी prospective customers को जो customers आपके बन सकते हैं आपके users को एक जगा से दूसी जगा ट्रांसफर करें जिससे कि वो ultimately आपके goal को achieve करने में help कर सेगा आपका goal naturally आपकी website की promotion होगा अपने products की promotion होगा अपनी profiles की promotion होगी ठीक है तो वो आप चल बिल रहे हैं आपको इस तरह से ठीक है अज़के बाद आते हैं influencer analytics ये मैंने check नहीं किया था ठीक है माइनस माइनस और क्या दे रहे है influencer group group की average 0,0, impression 0, total interaction 0 add new group मैंने कोई group नहीं add किया इसमें ये influencer group dashboard पे हम check करते हैं यहाँ यहाँ पे है influencer group मैंने कोई group नहीं add किया एक नहीं नहीं group add करता हूं ठीक है group का नाम दे देता हूं top influencer ज़्यादा प्रभावित करने वाले हैं ठीक है group बना दिया मैंने अब profile add करनी शुरू करूं चलो जी किस से शुरुआद करें Microsoft यह डाली profile done add होगी इस group में उसके बाद हम करते हैं गूगल डाट कॉम खोलते हैं oh spelling mistake Google Google Facebook page ठीक है ठीक है आगे हम यहाँ पे Google को डालते हैं इसके देखो लाइक्स कितने हो रखें Google के काफी जादा लाइक्स है काफी हैं दो कंपनी काफी हैं देखे जरा हम summary influencer analytics पे हम जाते हैं इसने अभी data collect नहीं किया यह तो हमारा वही है data यहाँ पे कोई आया नहीं content feed content feed तो आपको वही दिखाएगी no post to show यह एक बार चेक करना पड़ेगा influencer वाला यह fetch नहीं कर रहा data या इनका यह वाला tool अभी proper working में नहीं है या हम नहीं समझ पा रहे कि क्या चीज है वैसे आना चाहिए थे data बट यह data fetch क्यों नहीं कर रहा एक मिनट गलत हो गया करेगा नहीं मैंने गलत तो select कर रखा है यह तो select ही नहीं किया यह लो group select कर लिया अब लेगा content feed अलड़ी selected है ठीक है जी आगे नहीं google की भी आगे post है अगर आपको यह facebook के page पे देखना हो तो कितना दिक्कत वाला question हो जाएगा यहां आप सारी google की post है देख पा रहे हो ठीक है आप इसको कोई भी tool तब तक better नहीं होता जब तक आप के पास उसका use करने का better plan नहीं होता ठीक है बंदा चाहे तो एक कील से पूरा पहाड खोद सकता है पूरा पहाड गिरा सकता है अगर वो उसको सही तरह से use करे अगर मैं कील को एक लकड़ पे मार रहू हूँ या किसी asset tool में डाल लगाके उससे खोदना शुरू करूँ तो मैं अगर से tool आपके पास होते हैं लेकर आपसे utilize नहीं कर पाते हैं गूगल ने तेरा पोस्टे डालनी हैं 26 दो से लेके 27 तीन पूरे एक महिने के अंदर इस 13 पोस्ट की reactions यानि likes होई है 16,000 इसकी और उसकी तीन posts होगी सिर्फ 600 पार naturally Microsoft को थोड़ा like लोग कमी करते हैं कमेंट्स उन्नीस सो can we almost 10 times इसके हो रहा है total interaction जादा हुई है बहुत जब है 22,000 अब यह total interaction यह कैसे कर रहा है 16,000 17,000 18,000 24,000 इन तीनों का total यह यहां ले रहा है total interaction भाई आप interact कैसे कर रहे हो प्रोपोस्ट के साथ या तो आप like करोगे या आप reply करोगे दोनों भी चीज़े कर सकते हो या फिर आप share करोगे ठीक है तीनों भी चीज़े कर सकते है ठीक है retweet करोगे तो इनोंने तो total इनको क्या पता कि भाई किस बंदे ने like भी किया है किसी ने reply भी किया है इनों तो टोटल लेनी है, तो यह अपनी जगह सही है, ठीक है, यह रेको कितना शांदार आपको, वही चीज़ें आ रही है, जो आपके influencers है, same है, engagement rate by media type, किस event है, link है, note है, photo है, text है, video है, क्या डाल रहे हैं वो लोग, ठीक है, वो जिस तरह का डाल रहे हैं इसमें, content, उस ही सा engagement, एक मिठ में आपको देखते हैं, वाकि, थोड़ा सा difference आ जाता है, interaction तो आप समझ रहो, मैं engagement rate, what is social engagement rate, engagement rate एक ऐसी matrix होती है, यानि calculation का एक ऐसा तरीका होता है, जो measure करती है, level of engagement that a piece of created content is receiving from audience, देखो interaction तो तीन ही तरह से हो रही है, retweet कर रहा हूं, like कर रहा हूं, comment कर रहा हूं, या फिर 30 चीज जो एक और थी, क्या थी, क्या थी भई, तीन, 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 कहां वोई थी, comment और replies थी, ठीक है, तो यह होती है interaction, लेकिन किस level तक की engagement हो रही है, लोग किस level तक involved हो रहे हैं, मलब मैं अगर इसको कोई ने कोई formula से निकाल रहे है, how much people interact with the contents, मैंने 40 पोस्टे करी है, 100 पोस्टे करी, कितने लोग already member थे, और कितने लोगों ने interact किया, factors that influence engagement, जैसे हम कह रहते हैं, वोटर तो हमारे 100 थे, वोट दी सिर्फ 4 परसंट लोगों ने, ठीक है, तो वो चीज हो रही है, कहीं न कहीं है ratio ratio calculation हो रही है, उसी के base पे, यह जितनी ज़्यादा होगी engagement, यानि कि लोग ज़्यादा पसंद कर रहे हैं आपकी पोस्टों को, और लोग ज़्यादा आपको shares होगारा करें, ठीक है ना, तो how to calculate engagement rate, to calculate an influencer, यह देख वही आगे ने, influencer का engagement rate, total the engagement, like plus comments plus detail, across all the influencers, shares post on a particular profile, then divide by the total number of followers, मैंने करी, मेरी 400 पोस्टे हैं, 100 पोस्टों पे, यह मैंने, मेरे इतने like हुए, समनलो, 10,000 likes हुए, tweets हुए, comments हुए, उसको मैं divide करूँगा, मेरे follower से, ठीक है, मतलब, like, comments, retweet का total करो, divide करो, all of the, divide करो, उसको आप total number of followers से, and divide that by number of posts, क्या मतलब है यह, कुछ ज्यादा complicated तो नहीं हो गया, हो गया लग रहा है, okay, कहने का मतलब यह है, मैं यहीं डालता हूँ, मेरी total post है, जैसे, मान के चलो, मेरी total likes है, यहाँ से ले ले लेते हैं, क्या दिक्कत है, मान के चलो, यह 16,000 हैं, यह मैंने खोल दिया, notepad, total interactions, गूगल के कितनी है, 22,000 मान लेते हैं, चलो, 22 का 24,000 मान लेते हैं, चलो, चीक है, और, टोटल, पोस्ट इन्होंने दीवी है, 13, है न, समलो, टोटल पोस्ट मान लेते हैं, 20, है न, टोटल 20 पोस्ट पे, 24,000 interactions हो, ठीक है, यह 24,000 मान ले, ठीक है, engagement rate calculate कर रहा है न, यह देखो, लेकिन, followers कितनी हैं, यहां followers नहीं आ रहे हैं, ठीक है, समझ के चलो, followers हैं, 10,000 followers, टोटल, followers, ठीक है, यही formula है, कहां गया रहे हैं बाबे, formula, formula यही है, calculate, हां, then divide by total number of followers, and divide that by number of posts, okay, total followers ले लिए हमने, समलो, 500 ले लो, ठीक है, formula जानते क्या बनेगा, engagement rate is equal to 24,000, यानि total interactions कितनी हैं, ठीक है, यह लिया bracket में, ठीक है, divide किया total number of followers से, 500 से, फिर उसको जो figure निकलेगे, उसको divide किया 20 से, तो क्या लिकला value, यह आई, 24,000 को 500 से करा 48 आगी, 48, और उसको divide किया 20 से, तो हमारे पास आई, 2.4%, यानि इतनी engagement rate है, भाई, इतना ही लोग involved हो रहे हैं, आपकी post हो में, 2.4% लोग, बहुत कम है engagement rate, अगर यह मान लोग के चलो, 20-30% होती है, तो यह समझ के चलो, आपकी हर post पे, हर user visit कर रहा है, और viewer आप visit कर रहा है, और कुछ ना कुछ share या tweet कर रहा है, तो यह बढ़ा होगे, engagement rate, तो समझ के चलो, आप top पे हो, बड़ी से बड़ी company के नहीं हो, ती तनी engagement rate, आप क्या दे रहे हो, यह depend करता है, अगर आपकी post वे, में जान है, आप regular एक post डालने के बजाए हैं, हफते में एक post ऐसी डालो, जो शांदार है, लगे की बंदे ने पढ़ा, और वो कहें कि भाई, इसको तो share करना चाहिए, 100 लोगों का benefit होगा, ठीक है, तो फिर देखो, आप कहां से कहां होते हो, ठीक है, यह strategy है, ठीक है, तो समझे कुछ, आप लोग, मेरे ख्याल से काफी क्लियर होगा, engagement rate, ठीक है, interactions आपको क्लियर होगे ही, कि तीनों का total है, ठीक है, आप इसको हैसे कैसे कर सकोगे, बताओ, इनोंने तो हमें करके दे दिया, यहाँ पे, अगर आप इसको, वहाँ पे देखोगे, क्या बोलते है, एक एक profile में तो impossible है, तो यह हमारे लिए tool एक वर reason नहीं होता, ठीक है, आपको यह दिखा रखा है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जी, hopefully मेरे को लगता है, काफी हद तक आपको clear हो गया होगा, ठीक है, तो influencer जो आपको, आपको impress कर रहे हैं, जिनसे आप रभावित हो रहे हो, और जो competitor है, वो अलग होगे, दोनों में same चीज है, परक कुछ नहीं है, कोई खास परक नहीं है, ग्रोथ क्या दे रहा है, ग्रोथ कम्यूनिटी साइज ओन फरवरी 26 को इतना था, बापने बाद, और अब कितना है, इतना था, यह कम्यूनिटी साइज शायद लाइक्स को कह रहा है, नेट चेंज जीरो हुआ, इन पेजी ग्रोथ कुछ नहीं हुई यह आपकी ग्रोथ बता सकता है कि आपका आप लास्ट चब एक पुरे एक महीने में एक महीने पहले क्या status था अब आप क्या है अगर आप में 90 दिन ले ले लेता हूं 90 डेज तो 90 दिन के स्टार्टिंग में क्या status था 27 दिसमबर को और मार्च 27 को क् कुछ भी बड़ा नहीं, कुछ खागा, क्योंकि डाटा ही नहीं है न, भाई अगर डाल डाटा भी कैसे आएगा आप डाल के रखोगे न, इसको प्रोफाइल को, अगर आप डिलीट कर दोगे प्रोफाइल को थोड़ी डाटा मेंटेन होगा, ठीक है न, ये तो आपकी यह कैसे उठाएगा यह एक आज उठा रहा है फिर एक महिने बाद अगर आप चेक करोगा तो उस दिन का भी उठाएगा तो दो दिनों दो देट्स में तभी जब इसके पाद पुराना डाटा होगा अब गूगल की प्रोफाइल थोड़ी इसको पुराना डाटा देगा या फेस्टबुक देगा वो नहीं देगा ये अपने पास रखेगा श्ğोल करके तो यह है डाटा जो वह कितने टाइम तक स्टोर कर सकता हैwow टीन महिने च्छ महिन तीन के बाद एक पोस्ट कर रहा है ठीक है तो तो टो ट्रम भर भूर सक इतनी ए इंप्रेशन्स रीच एवरेज इंप्रेशन्स ये कुछ भी नहीं पार हो स्किर्ण स्विकिस ऐविलेबल नहीं है या फिर इनकी साइट पर या ये स्टری्स टिक्स मझेर सोशल स्टेश technologies काम नहीं कर रहा है इस सैटिस्टिक्स पे या इन प्रोफाइल्स में नहीं है या आपको यह और प्रोफाइल एड करोगे तो आपको पता लग जाएगा ठीक है तो यह भी अपने आपको इंप्रूफ कर रहे हैं सोशल स्टिटस वाले तो मेरे ख्याल से दोखो मैं भी इतना शूर नहीं था कि यह कितना पाउरफूल टूल है क्योंकि मैं भी अनिलाइसिस कर रहा था भी इसको आपको जब मैं आपके यह दोनों लेक्चर्स कल के और आज के लेक्चर लेते हुए मुझे भी लगा कि शायद हम लोग अगर स्ट्रेटेजी कली कि किसी जगा पर यूज करें इसको तो यह इंप्रेसिव टूल साबित हो सकता है बहुत जगा पर किसी जगा पर क्या बहुत जगा पर अगर आप अपने आपको इंप्रूफ करना चाहते हो ठीक है बहुत सी अच्छी चीजे हैं जो इसमें आप दूसरी का स्टेटस देख रहे ho दूसरे का अनेलिटिक्स देख रहे हो प्लस दूसरे के कॉंटेंस देख रहे हो आप पोस्टें एक्सपोर्ट कर पा रहे हो उसकी और क्या चालिए इतना जादा कुछ मिल रहा है आप BCO BCO profile add करो अलग-अलग account में और जो मर्जी करते रहो that is a great thing ठीक है न चुकि अभी मैंने इसका paid account लिया नहीं है बट मैं अभी analyze कर रहा था कल थोड़ा busy था आज मैं सोच रहा हूँ, आज मैं purchase कर लूँगा hopefully आप लोगों को भी पसंद आएगा ये account ये आप अभी free use करोगे जब हमाँ पर paid account होगा, हम paid account को use कर लेंगे, ठीक है ठीक है तो शांदार चीज है, good analytics है ठीक है, helpful है ठीक है चलो, well मैं आज की class को यही stop करता हूँ ठीक है तो हमारा social status की study almost complete है नहीं रहे, ads बहुत costly होती है ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है क्लाइंट हमें कहेगा, तो हम उसके लिए करेंगे otherwise तो यह बेकार है हमारे लिए, अपने लिए तो बेकार है क्योंकि हम लोग Google गूगल पर ना ads देंगे ना Facebook पर ads देंगे, क्योंकि वहाद costly medium हो गया यह, ads देना ठीक है, और reliable नहीं रहा गया, काफी हद तक bad medium हो गया क्योंकि fake clicks ज़्यादा होते हैं, आपके पैसे कटते रहते हैं, ठीक है चलो, यह Google, आगर आपको ad का account, ad करना है, मतलब Facebook का, यह, शायद Facebook की ad करने देता है, यह, देखने है Facebook दे रहा है, Instagram पर ad दे रहे हो गया, तो इन दोनों का यह ad करने है, Google ads का नहीं दे रहा है, ठीक है उसके लिए तो adwords का अपना बहुत powerful है, Google analytics आपको आगे बताऊंगा, तो वो बहुत शांदार चीज है, ठीक है, बट हम जब website पर SEO पर जाएंगे, तब की बात है, अभी तो हम लोग SMO पर ही है, social media optimization पर, ठीक है, इसमें अभी बहुत कुछ है, बहुत कुछ है अभी, ठीक है, hopefully, मैं जीतना explore कर पा रहा हूँ, आपको बताता जाओंगा, ठीक है, thank you, चलो यह lecture stop करते हैं, ठीक है, ओके,